हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे अचब कचब हेस्ट्राइल दिखाएंगे, जिसे देख करके आप हजी के बारे लोड़ोट हो जाएंगे अगर देखी हो तो कमेंट में जरूर बताइएगा जरू करने से पहले जो चैनल पे नए है प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिएगा और वीडियो देखने के बाद अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट और शेयर कर लिजिएगा जिससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा तो चलिए शुरू करते हैं नमबर एक अब ये क्या है भाई बिल्कुल गोड़े के बाल जैसा लग रहा है प्लीज कमेंट करेंगा नमबर दू जब किसी को गंजा भी होना हो और बाल भी रखने हो तो कुछ ऐसा हेरस्ट्याल जरम लेता है आपको देख लो इस सब क्या देखना पड़ रहा है अच्छा है मैं अंधा हूँ नमबर तीन इस वाले नमूने को देखकर तो पक्का हसी आगई है यह बीच में नाली क्यों बनाई रहा है लगता है प्लेन लेंड करना है चलो आप लेंड कोजते हैं नमबर चार लो यह आगए प्लेंड चलो इसको वही लेंड करवाते हैं चलो सब लो बैट जाओ पर बैटने के लिए यह वाला बटन दवाना जरूरी है नमबर पाँच प्लेन खोशते खोशते हम लोगों का हरिकोप्टर है मिल गया इस बात से तो लाइक बनता है बॉस नमबर छे इस भाई ने सारी पेंटिंग अपने सिर्पर ही कर वाली वाव बेरी डेंजरेश आप इनको म्यूजियम भेजते हैं और पैसे कमाते हैं पैसा ही पैसा हो या तेरा बाप याद खोड़ कर गया तकि तेरी माँ नमबर साथ अब देखो यह जाड़ी आरे जाड़ियों के बीच में हाईवे कहां से आ गया वाह क्या सीन है वाह क्या सीन है नमबर आठ अब दुबई का पाम आइलेंड इन भाई साब के सिर्पर आ गया कबसे कुछ भी मजा आया और मैं यह जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता है नमबर नो यह क्या क्रेटिव्टी है बॉस सही में गजब है इतने तेजस्वी लोग है मारे पास कितने शांदार विचार रखते हैं जी शायद यह बारबर पेंटर बनना चाहता था पर मजबूरी में बारबर बनना पड़ा नमबर दस बाल शैंपू तेल तो पीता है पर यह वाला तो सिगरेट भी पीता है कुछ भी नहीं यकीन हुआ तो खुद देख लो यह क्या है भाई मतलब कुछ भी क्या बात है सर क्या बात है सर क्या बात ये बात सब बात बात बड़ी